मीनू चिड़िया और बिरजू तोता अमरूद तोड़ने की कोशिश कर रहे थे।
अरे मीनू चिड़िया, तुम देख लेना, सबसे पहला अमरूद तो आज मेरा ही टूटने वाला है।
ओहो, आए बड़े, अभी तुम देखना, सबसे पहले तो अमरूद मैं ही तोड़ूँगी और फिर तुम्हारी बोलती बंद हो जाएगी।
अच्छा अच्छा ऐसी बात है तो फिर जरा मुझे एक अमरूद तोड़ के तो दिखाओ।
अभी लो बिरजू तोते।
मीनू चिड़िया ने एक पत्थर पकड़ा हुआ था। वे पत्थर वे अमरूद के पेड़ की तरफ़ खींचकर मारती है, परंतु ये क्या, अमरूद तो टूटा ही नहीं, क्योंकि पत्थर तो कहीं और जाकर गिर गया था।
अरे हे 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 मीनू चिड़िया कितनी बड़ी बड़ी बातें कर रही थी और अब तुमसे एक अमरूद भी नहीं टूट रहा। हे, हे, हे।
अरे तो क्या हो गया, इस बार अगर अमरूद नहीं टूटा तो अगली बार टूट जाएगा और तुम ज़्यादा इतराओ मत, देखना अमरूद तो तुमसे भी नहीं टूटने वाला। <laughs>
अच्छा मेरी काबिलियत पर शक, अब देखो मेरा निशाने का कमाल, ठीक निशाना अमरूद पर ही लगाऊँगा और अमरूद टूट जाएगा, बस तुम देखती रहो।
तोता घुमा के पत्थर अमरूद के पेड़ की तरफ़ मारता है, परंतु ये क्या, वहाँ से उसी समय तोते महाराज अपने सैनिकों के साथ गुजर रहे थे। वे पत्थर उड़ता हुआ तोते महाराज के सिर पर आकर लगता है, जिसके कारण तोते महाराज का ताज कहीं दूर जाके गिर जाता है।
अरे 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 अरे, ये ये पत्थर किसने खींच के मारा? इसकी वजह से मेरा ताज ना जाने कहाँ चला गया। अरे सैनिकों, मेरा ताज ढूंढो और उसे भी ढूंढो जिसने ये पत्थर मुझ पर खींच के मारा है। मुझ पे तो हमला हुआ है। अरे महाराज, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, हम दोनों अभी जाते हैं और आपका ताज और उस पक्षी को ढूंढ कर लाते हैं जिसने आप पर पत्थर मारकर हमला किया है। अरे जाओ टिट्टू, तुम वहाँ जाके ढूंढो और मैं यहाँ ढूंढता हूँ। अरे मेरा नाम टिट्टू नहीं है, मेरा नाम टटवेंद्र सिंह है। तुम मेरा पूरा नाम लिया करो, एक बार की तुम्हें समझ नहीं आती क्या? अरे तुम दोनों लड़ना बंद करो और मेरा ताज और उस पक्षी को ढूंढ के लाओ। अरे मीनू चिड़िया, ये क्या हो गया? तोते महाराज का ताज उड़कर तो हमारे पास ही आकर गिर गया। अरे मैं क्या करूं, ये ताज उठाकर तोते महाराज को दे दूं क्या?
अरे नहीं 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 बुद्धू, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? अगर हम ये ताज अभी तोते महाराज के पास लेकर गए तो वे समझ जाएँगे कि हमने ही उनको पत्थर मारा था और फिर तो हम बंदी ही बनकर रहेंगे।
अरे नहीं नहीं, मुझे बंदी बंदी नहीं बनना है। तो फिर तुम ही बताओ मीनू चिड़िया, अब हम आगे क्या करें? हम तो बुरी तरीके से फंस गए हैं।
अरे बिरजू, तुम हमेशा कोई ना कोई मुसीबत ही खड़ी कर देते हो। अमरूद पे पत्थर मारने के बजाय तोते महाराज का सर फोड़ दिया। अब इस ताज को उठाओ और फौरन घर चलो, फिर घर जाके सोचेंगे कि हमें आगे क्या करना है।
अरे हाँ हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। चलो चलो, हम घर ही चलते हैं।
मीनू चिड़िया और बिरजू तोता दोनों ही ताज लेकर अपने घर चले जाते हैं और वहीं वे कबूतर सैनिक तोते महाराज का हार ढूंढ रहे होते हैं, परंतु उन्हें हार कहीं नहीं मिलता।
अरे, ये हार तो कहीं भी नहीं मिल रहा। अब मैं तोते महाराज को क्या जवाब दूँगा?
फिर दोनों कबूतर सैनिक थक हार कर तोते महाराज के पास पहुँचते हैं। तोते महाराज का वज़ीर कालू कौवा वहाँ पहले ही बैठा हुआ था।
अरे महाराज, क्षमा कीजिए, हमने आपका ताज और उस पक्षी को हर जगह ढूंढा, परंतु दोनों में से हमें कुछ भी नहीं मिला। मुझे तो लगता है आपका हार किसी ने चुरा लिया है महाराज। अरे, मेरा ताज किसने चोरी किया है? मैं उसे बिल्कुल नहीं छोड़ूँगा।
अरे महाराज, अगर आप अपना ताज ढूंढना चाहते हैं और उस पक्षी को पकड़ना चाहते हैं जिसने आप पर हमला किया था, तो मेरे पास एक तरकीब है। आप जंगल के हर पक्षी के घर में तलाशी लीजिए, फिर जिस पक्षी के घर से भी आपका ताज बरामद होगा वही मुजरिम होगा।
अरे अरे ये मेरा वज़ीर बिल्कुल ठीक कह रहा है। जैसा ये कह रहा है वैसा ही करो। मुझे किसी भी हाल में मेरा वे ताज ढूंढ कर दो। वे मेरे अब्बा की आखिरी निशानी था।
और और महाराज, सबसे पहले आप मीनू चिड़िया के घर पर जाकर तलाशी लीजिएगा। मुझे उस पर पूरा पूरा शक है, वह एक बहुत बड़ी चोर है, चोर।
कालू कौवा मीनू चिड़िया से बहुत जलता था, इसीलिए वे हमेशा उसे फंसवाने की कोशिश करता रहता था। वहीं दूसरी तरफ़ मीनू चिड़िया और बिरजू तोता घर पर पहुँच चुके थे और वे ताज उनके सामने था।
अरे अरे बिरजू, देखो तुम्हारी वजह से कितनी बड़ी मुसीबत हमारे गले पड़ गई। मेरी छठी ही कह रही है कि तोते महाराज अब जंगल में हर पक्षी के घर की तलाशी लेंगे और अगर वे हमारे घर पर आए और उन्होंने ये ताज हमारे घर पर देख लिया तो तो हमारा काम हो गया समझो। अरे बिरजू तोते, अब तो इसका सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही हल है, तुम इस ताज को उठाओ और कहीं फेंक कर आ जाओ, क्योंकि अगर ये ताज तोते महाराज के सामने हमारे घर से निकल आया तो तो फिर वे हमें नहीं छोड़ेंगे।
अरे अरे मीनू चिड़िया, ऐसे डराओ तो मत। माना कि मुझसे गलती हुई है, परंतु परंतु मैं कभी भी बंदी बनके नहीं रहना चाहता। अरे हाँ हाँ मीनू चिड़िया, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। मैं अभी जाता हूँ और इस ताज को कहीं फेंक कर आ जाता हूँ।
फिर बिरजू तोता तोते महाराज के ताज को लेकर अपने घर से निकल जाता है और वे अपने घर से काफ़ी ज़्यादा दूर आ गया था।
अरे हाँ, ये जगह बिल्कुल ठीक है ताज फेंकने के लिए। अब तो मैं अपने घर से काफी दूर हूँ और यहाँ अगर मैंने ताज फेंका तो किसी को हम पे शक भी नहीं होगा। ये ताज मैं यहीं पर फेंक देता हूँ।
फिर बिरजू तोता उस ताज को वहीं पर फेंक देता है, परंतु ये क्या, तोते महाराज का वे ताज तो एक घर में जाके गिरता है और वे घर उस कालू कौवे का ही था जो कि तोते महाराज का वजीर था। बिरजू तोता तोते महाराज का वे ताज फेंक कर आ गया था और फिर कुछ ही समय में तोते महाराज अपने सैनिकों को लेकर मीनू चिड़िया के घर पर पहुंच जाते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, तुम्हें अपने घर की तलाशी देनी होगी। दरअसल मेरा ताज गुम गया है, जिसकी वजह से मैं जंगल के हर पक्षी के घर की तलाशी ले रहा हूँ।
अरे जी जी महाराज, आप बिल्कुल मेरे घर की तलाशी ले लीजिए।
फिर तोते महाराज का एक सैनिक मीनू चिड़िया के पूरे घर की तलाशी ले लेता है, परंतु उसे कुछ भी नहीं मिलता। फिर क्या था, तमाम पक्षियों के घर पे अपना ताज ढूंढते ढूंढते रात हो जाती है, परंतु तोते महाराज को अपना ताज कहीं नहीं मिलता। अब तो वे बहुत ज़्यादा थक चुके थे।
अरे वजीर, मैं तो अपना ताज ढूंढ ढूंढ कर बहुत ज्यादा थक गया हूँ। मुझसे तो अब चला भी नहीं जा रहा। मेरा महल तो बहुत ज्यादा दूर है, पता नहीं मैं वहाँ तक कैसे पहुँचूंगा।
अरे तोते महाराज, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आप बहुत ज्यादा थक गए हैं, इसीलिए आज रात आप मेरे घर पर चलिए।
अरे हाँ हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक कहा, मैं आज रात तुम्हारे घर पर ही रुक जाता हूँ।
फिर तोते महाराज और कालू कौवा दोनों ही घर पर पहुंच जाते हैं। तोते महाराज अपने सामने अपना ताज देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो गए। कालू कौवा भी ये सब कुछ देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था कि वे तो मीनू चिड़िया को फंसवाना चाहता था, परंतु वे अब खुद ही फंस चुका था।
अरे दुष्ट वजीर, तुमने खुद मेरा ताज चुराया और मुझे पूरा दिन खुआर कर रहे हो। तुम बहुत ज्यादा दुष्ट हो, तुम्हें तो अब मैं सही की सजा दूंगा। मेरा ताज चोरी करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? अब तुम पूरी जिंदगी बंदी बनकर रहोगे।
अरे महाराज, ये ताज मैंने बिल्कुल नहीं चुराया, मुझे तो पता भी नहीं है कि ये ताज मेरे घर में कहाँ से आ गया। मुझे क्षमा कर दिए महाराज, मैं मैं बंदी नहीं बनना चाहता।
कालू कौवा बेचारा बोलता ही रह गया, परंतु तोते महाराज ने उसकी एक भी नहीं सुनी और सुबह होते ही कालू कौवे को तोते महाराज ने बंदी बनवा दिया। बेचारा कालू कौवा अपनी ही चाल में फंस गया था और वहीं दूसरी तरफ मीनू चिड़िया और बिरजू तोता अपने घर में बैठे सुकून से अमरूद खा रहे थे।